हेलो दोस्तों, welcome to my channel. मैं आपकी दोस्त पायल आपका इस वीडियो में स्वागत करती हूँ। दोस्तों, आज StockMarket में आरबीआई के अनाउंसमेंट के बाद डाउनफॉल हमें देखने को मिला है, तो इसके बारे में आज हम डिटेल में बात करेंगे। इसी के साथ एक Multibagger FMCG Stock के बारे में बात करेंगे और वीडियो के एंड में हम एनालिस्ट द्वारा रिकमेंड किया गया स्टॉक डिस्कस करते ही हैं, तो इसलिए वीडियो को पूरा जरूर देखिए। पर उससे पहले ऐसे अमेजिंग वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। आरबीआई की मॉनेटरी पॉलिसी मीटिंग के बाद की रेट्स अनचेंज रहने के अनाउंसमेंट के बाद इंडियन StockMarket में स्ट्रॉन्ग सेलिंग प्रेशर देखने को मिला है। निफ्टी 50 इंडेक्स 1% टूट गया है, 21,709 के इंटरडे लो लेवल पर पहुंच गया है, जो आज की ट्रेडिंग के दौरान 225 पॉइंट के करीब पहुंच गया। आरबीआई द्वारा रेपो रेट्स को 6.5% पर अनचेंज रखने के अनाउंसमेंट के बाद बीएसई सेंसेक्स में आज स्ट्रॉन्ग सेलिंग देखी गई। ये 71,405 पॉइंट के लो लेवल पर पहुंच गया और एक ही दिन में लगभग 750 पॉइंट की गिरावट दर्ज की है। इसी तरह बैंक निफ्टी में भी दोस्तों आज लगभग 600 पॉइंट टूटकर 45,227 के लो लेवल पर पहुंच गया है। आरबीआई एमपीसी मीटिंग के बाद StockMarket में गिरावट के कारण पर स्वास्तिका इन्वेस्टमेंट के मैनेजिंग डायरेक्टर सुनील न्याति ने कहा है कि आरबीआई ने उम्मीद के मुताबिक इंटरेस्ट रेट अनचेंज रखे है। नियर टर्म में गवर्नमेंट द्वारा बजट में फिस्कल डिफिसिट को 5.1% पर रखने जाने के बाद मार्केट नरम रुख की उम्मीद कर रहा था। मार्केट ने इस पर ज्यादा प्रतिक्रिया नहीं दी, लेकिन बायस बुलिश है, इसीलिए हम उम्मीद करते हैं कि मीडियम टर्म में बैंक निफ्टी में तेजी आएगी। आज निफ्टी 50 के लिए आउटलुक पर सुनील न्याति ने कहा है कि टेक्निकल रूप से 22,125 एक इमीडिएट हर्डल के रूप में कार्य कर रहा है। इसके ऊपर हम 22,222 और 22,350 के लेवल तक रैली की उम्मीद कर सकते हैं। ऑन the down side 21,670 का 20 DMA एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल है। आज बैंक निफ्टी के लिए आउटलुक पर स्वास्तिका इन्वेस्टमेंट एनालिस्ट ने कहा है कि बैंक निफ्टी में बॉटम 45,500 से 44,800 जोन बनाया है। हालांकि 46,300 का 20 DMA एक इमीडिएट रेजिस्टेंट है। इसके ऊपर हम 46,800 से 47,000 जोन की रैली की उम्मीद कर सकते हैं। दोस्तों, what next after RBI announcement? RBI के अनाउंसमेंट के बाद आगे क्या? इंडियन StockMarket में अस्थिरता जारी रहने की उम्मीद करते हुए ग्रीन पोर्टफोलियो के founder and fund manager Divam Sharma ने कहा है कि हमें ज्यादा महत्वपूर्ण प्रभाव नहीं दिख रहा है, खासकर लॉन्ग टर्म में। इक्विटी इन्वेस्टर को सतर्क रहना चाहिए क्योंकि मार्केट अस्थिर है और ये अस्थिरता जारी रहने की उम्मीद है। अनिल रेगो ने कहा है कि हमें उम्मीद है कि रेट में कट्स एंड क्वार्टर में शुरू होगी और इसीलिए बैंक सेक्टर में फाइनेंशियल ईयर 2024 में जारी रहने की संभावना है। इसीलिए बैंकिंग सेक्टर में रुझान फाइनेंशियल ईयर 2024 में जारी रहने की संभावना है। एनबीएफसी रेट में कटौती से लाभ पाने के लिए सबसे अच्छी स्थिति में है क्योंकि एनबीएफसी रेट्स में कट से लाभ पाने के लिए सबसे अच्छी स्थिति में होंगे क्योंकि बैंक की क्रेडिट ग्रोथ में सुधार होगा। तो दोस्तों, आरबीआई सो दोस्तों, RBI की मॉनेटरी पॉलिसी मीटिंग के बाद मार्केट में आज हमें डाउनफॉल देखने को मिला है और एनालिस्ट का ऐसा मानना है कि खासकर लॉन्ग टर्म में हमें इसका प्रभाव मार्केट पर देखने को नहीं मिलेगा। तो ये देखना इंटरेस्टिंग होगा दोस्तों, आने वाले दिनों में StockMarket कैसे परफॉर्म करेगा। इसके बारे में आपका क्या ओपिनियन है कमेंट सेक्शन में जरूर शेयर करें। दोस्तों बात करते हैं नेक्स्ट news की, पर उससे पहले अगर आपको फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग स्टॉक खुद से फाइंड आउट करना है और जब मार्केट में ऐसे डाउनफॉल हमें देखने को मिलता है तब आपको अपना इन्वेस्टमेंट सिक्योर रखना है तो आप हमारा Fundamental Analysis Course जरूर ज्वाइन करो, क्योंकि हमने पॉइंट पे स्टॉक बाय करने चाहिए या किस पॉइंट पे स्टॉक सेल करने चाहिए ये डिटेल में कवर किया है और साथ ही साथ मल्टीबैगर स्टॉक फाइंड आउट करने की कुछ सीक्रेट स्क्रीनर शेयर की है। तो जल्दी से डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक पर जाकर आप हमारा Fundamental Analysis Course सिर्फ 499 में ज्वाइन कर सकते हो। बात करते हैं दोस्तों सेकंड news के बारे में। दोस्तों मिष्ठान फूड के शेयर मल्टीबैगर शेयर्स में से एक है जिन्हें इंडियन StockMarket में हाल ही के कुछ ईयर में पेश किया है। ये FMCG stock BSE पर लगभग 9 से बढ़कर 23 रुपीज तक पहुंच गया है, जिससे इसके इन्वेस्टर को 150% से अधिक का रिटर्न मिला है। हालांकि FMCG stock upcoming session में और अधिक तेजी देने की क्षमता रखता है। अक्टूबर से दिसंबर 2023 के क्वार्टर में मिष्ठान फूड्स लिमिटेड ने ऑपरेशन से रेवेन्यू 330 करोड़ रुपीस दर्ज किया है, जो लास्ट ईयर के सेम पीरियड में 163 करोड़ रुपीस था, यानी कि 101% से अधिक की वृद्धि रेवेन्यू में मिष्ठान फूड ने की है। फाइनेंशियल ईयर के थर्ड क्वार्टर में कंपनी का EBITDA 996 crore रहा, जो अक्टूबर से दिसंबर 2022 के क्वार्टर में 22 करोड़ रुपीस था, यानी 325% से अधिक की वृद्धि दर्ज की है। कंपनी का EBITDA margin Q3 2023 में 13% से बढ़कर फाइनेंशियल ईयर 2023 से 24 के क्वार्टर में 29% हो गया है। तो दोस्तों कंपनी ने Q3 result में भी अच्छा परफॉर्म किया है। पिछले एक मंथ में शेयर में 35% का गेन हमें देखने को मिला है। पिछले 6 मंथ में ये मल्टीबैगर स्टॉक 70% बढ़ गया है और पिछले एक साल में FMCG stock ने 150% का रिटर्न दिया ही है और पिछले 3 ईयर में 700% का मल्टीबैगर रिटर्न मिष्ठान फूड्स के शेयर ने दिया है। दोस्तों मिष्ठान फूड्स के शेयर की प्राइस ने कोविड के बाद की रैली में स्ट्रॉन्ग बढ़त दर्ज की है। पिछले 3 ईयर में जैसे कि मैंने बताया कि ये पेनी स्टॉक लगभग 2 रुपीज से 23 रुपीज के लेवल तक पहुंच गया है, जिससे इस समय में 700% से अधिक का रिटर्न दिया है। दोस्तों क्या आप मिष्ठान फूड्स के शेयर अपने पोर्टफोलियो में होल्ड करते हो? कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए। सो दोस्तों ये थी आज की Stock news update. अब बात करते हैं आज के हमारे एनालिस्ट द्वारा रिकमेंड किए गए स्टॉक के बारे में। सुमित बगड़िया ने JSW steel का स्टॉक रिकमेंड किया है, बाय एट अराउंड 836.60 पर बताया है। Target price 870 with stop loss 811। So दोस्तों ऐसे अमेजिंग वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूले और वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक भी करें। मिलते हैं और एक नए क्यूरियस एपिसोड के साथ। Until then stay tuned, stay curious.